हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है DrSumitGujare और मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। जैसे कि आपने देख लिया, आज का जो टॉपिक है वो मसूड़ों में से मवाद आना, दांतों में से पस आना, इसके ऊपर है। क्योंकि इसका आज का टॉपिक लेने का मेन रीज़न ये था कि मुझे बहुत सारे कमेंट बॉक्स में क्वेश्चन किए जा रहे थे कि सर मसूड़ों में से जो मवाद आता है उसका क्या कारण होता है। और उन्होंने मुझसे एक चीज़ ये भी पूछी कि सर हम इसका रेगुलर घरेलू उपचार हम घर पे बहुत बार कर चुके हैं, तो उसमें हमें टेम्परेरी आराम तो लग जाता है, लेकिन कुछ दिनों के बाद में ये प्रॉब्लम वापस स्टार्ट हो जाती है। तो सर इसका किस तरीके से हम ट्रीटमेंट कराएं या इसका क्या सही ट्रीटमेंट है, तो इस बारे में प्लीज़ बताइए। ठीक है, तो एक डॉक्टर होने के नाते मैं आपको ये समझाना चाहता हूँ कि जब भी हमें कोई बीमारी होती है तो उसके जो घरेलू उपचार जो हम घर पे हम करते हैं, तो वो क्या होता है कि उस बीमारी के शुरुआती दौर में अगर हम उसको करें तो उसमें हमें अच्छा रिज़ल्ट देखने को मिलता है। लेकिन जब बीमारी पुरानी होते जाती है, गंभीर होते जाती है, तो फिर घरेलू इलाज करने पर हमें उतना अच्छा रिज़ल्ट देखने को नहीं मिलता है। ठीक है, तो इस इसके लिए मैं आपसे ये कहूँगा कि प्लीज़ आप जब भी आपको ऐसा ऐसा लगता है तो आप इसके लिए वेट मत कीजिए और अच्छे से डॉक्टर से कंसल्ट करके, जो इस बीमारी का ट्रीटमेंट करते हैं उनसे कंसल्ट करके इसका ट्रीटमेंट करिए। तो मैं आज के इस वीडियो में आपको कारण के साथ साथ में इसका क्या सही ट्रीटमेंट है उसकी भी मैं जानकारी दूंगा। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और लाइक और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो चलिए, मसूड़ों में मवाद और पस क्यों बन जाता है, तो चलिए हम इसके कारण को जान लेते हैं। आ, थोड़ा सा ये जो मैं कारण आपको बताने वाला हूँ इसको थोड़ा गौर से अच्छे से समझिएगा। ठीक है, देखिए, मसूड़ों में से मवाद आने का सबसे मेन रीज़न होता है आपके मसूड़े में या आपके दांत में किसी भी तरीके का इन्फेक्शन हो जाना, है ना। अब वो इन्फेक्शन होने के बहुत सारे कारण हो सकते हैं, जैसे कि आ, अब इसमें जैसे कि मैंने आपको दो चीज़ें बताई हैं, एक तो आपके मसूड़ों में इन्फेक्शन हो जाना या फिर आपके दांत में किसी तरीके से इन्फेक्शन हो जाना। तो पहले मैं आपको बताऊंगा कि मसूड़ों में इन्फेक्शन होने के चांसेस कैसे बढ़ते हैं। एक तो देखिए, आपका अगर पुअर ओरल हाइजीन है, अगर आप सही तरीके से ब्रशिंग नहीं कर रहे हैं, आपके दांतों के आजू बाजू गंदगी जमा हो रही है जिसकी वजह से मसूड़ों में इन्फेक्शन हो, हो जाता है। अगर आपकी पुअर ओरल हैबिट्स हैं, ओरल हैबिट्स का मतलब कैसा, जैसे कि आप गुटखा, पान, तंबाकू खाते हैं या फिर आप स्मोकिंग करते हैं। मैंने ये देखा है कि जो स्मोकिंग करते हैं उनमें ये प्रॉब्लम बहुत देखी जाती है, जिसमें से जो ज़्यादातर बीड़ी का सेवन करते हैं उसमें ये प्रॉब्लम बहुत देखी जाती है। तीसरा बहुत मुख्य एक लक्षण होता है, जैसे अगर आपकी उम्र 50 साल के आसपास हो गई है, अगर आपको डायबिटीज़ की शिकायत है, आपका ब्लड शुगर लेवल अगर बढ़ा रहता है, अनकंट्रोल्ड रहता है, तो उनमें ये मसूड़ों में पस होने की शिकायत बहुत ज़्यादा देखी जाती है। ठीक है, दूसरा जो कारण होता है वो दांतों में इन्फेक्शन हो जाना। ठीक है, पहले मैं आपको एक थोड़ा सा मॉडल के द्वारा समझाने की कोशिश करता हूँ। ये आप मॉडल देख रहे हैं। अब मैंने आपको दो चीज़ें बताई हैं कि एक तो आपके मसूड़ों में इन्फेक्शन हो जाना या दूसरा आपके दांतों में इन्फेक्शन हो जाना जिसकी वजह से पस बनता है। अब मसूड़ों में कैसा, जैसे ये दांत का ये पूरा स्ट्रक्चर है, इसके आजू बाजू आप देखेंगे यहाँ मसूड़े होते हैं, हमारे दांतों के चारों तरफ क्या होते हैं, मसूड़े होते हैं, और उन मसूड़ों के नीचे सारी हड्डी होती है जो दांत को पकड़े हुए रहती है, ठीक है। तो जो दांत के आजू बाजू का जो स्ट्रक्चर होता है वो उसमें अगर इन्फेक्शन हो रहा है किसी भी रीज़न से तो भी मसूड़ों में पस बनने लग जाता है, ठीक है। जैसे आप अगर सही तरीके से ब्रश नहीं कर रहे हैं तो अगर यहाँ गंदगी जमा होगी तो धीरे धीरे इन्फेक्शन चारों तरफ फैलेगा और आपको आ, उसके बाद मवाद बनने, अगर आपने उसका सही तरीके से ट्रीटमेंट नहीं कराया तो लंबे समय के बाद यहाँ मवाद आपको बनने लग सकता है, ठीक है। दूसरा मैंने आपको रीज़न बताया था दांतों में इन्फेक्शन होने की वजह से आपको मवाद बन सकता है। वो कैसे, जैसे मान लीजिए इस मॉडल में आप देखेंगे कि इसमें देखिए जैसे कि ये बताया गया कि जैसे काली काली ये जो है ये सड़न लग गई है। अब ये जो सड़न है अगर आपने इसका ट्रीटमेंट नहीं कराया, किसी भी रीज़न से अगर आपने ट्रीटमेंट नहीं कराया तो ये जो सड़न रहती है ये धीरे से अंदर चली जाती है। ये देखिए दांत के अंदर ऐसी नसें होती हैं और ये क्या करता है, ये नसों को पूरी तरीके से डैमेज कर देता है। न, और, और ये नसें क्या होती है, जब पूरी तरीके से डैमेज हो जाती है, नॉन वाइटल हो जाती हैं, तो यहाँ से इन्फेक्शन नीचे फैल जाता है। और जब ये इन्फेक्शन नीचे यहाँ फैल जाता है तो क्या होता है कि कुछ समय के बाद में हम मवाद बनने लग जाता है, जिसको पेरीअपाइकल एब्सेस कहते हैं। एक तीसरा एक बहुत कॉमन रीज़न होता है, जैसे कि अगर किसी भी रीज़न से या किसी भी एक्सीडेंटली बस अगर हमारे दांतों पे चोट लग जाती है तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि दांत के अंदर ये ऐसी नस होती है, ठीक है। अगर मान लीजिए कि चोट लगी आपको और चोट लगने की वजह से कि अब वो चोट कैसे लग सकती है, जैसे मान लीजिए सामने के दांतों में आ, कहीं पे अगर आ, किसी का हाथ टकरा गया या फिर किसी भी रीज़न से एक्सीडेंट हुआ आपका, सामने के दांतों में चोट लग गई, या पीछे के दांतों में अगर आपने कुछ खाया है और खाने की वजह से जैसे कंकड़ वगैरह आ गया और एकदम से आपके दांत में क्या होता है कि नस में अगर वो चोट लग जाती है तो जो वो जो नस होती है, जैसे कि इसमें आप देखेंगे ये जो नस होती है ये धीरे धीरे डैमेज होने लग जाती है और ये डैमेज हो जाती है तो ये नॉन वाइटल हो जाती है, यानी ये नस पूरी निष्क्रिय हो जाती है, इसकी डेथ हो जाती है। उसके बाद में क्या होता है, वो इन्फेक्शन पूरा नीचे फैल जाता है और उसके बाद में फिर आ, हमें मसूड़ों में सूजन आने लग जाती है या फिर मवाद बनने लग जाता है। और उस केस में आप देखेंगे अगर किसी को चोट लगी होगी तो उस दांत का जो कलर है वो भी चेंज होने लग जाता है, ठीक है। तो ये भी एक बहुत कॉमन रीज़न है आपके मसूड़ों में मवाद बनने का। तो चलिए अब हम ट्रीटमेंट की बात कर लेते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया कि आ, मसूड़ों या दांतों में इन्फेक्शन की वजह से ये प्रॉब्लम हमें स्टार्ट होती है। तो सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि मसूड़ों में जो इन्फेक्शन होती है उसके लिए हमें आ, क्या ट्रीटमेंट लेने की ज़रूरत है। तो आपको सबसे पहले ये चीज़ का ध्यान रखना है कि आपके मसूड़ों के आजू बाजू अगर जो भी गंदगी जम रही है हमें उसे पूरी तरीके से साफ़ करना होता है, क्योंकि उसी की वजह से ये इन्फेक्शन हुआ होता है और मवाद बन रहा होता है, ठीक है ना। तो इसमें जो प्राइमरी जो ट्रीटमेंट होता है तो डॉक्टर आपको ये सजेस्ट करेंगे कि आप दोनों टाइम अच्छे से ब्रश कीजिए, फ्लॉस कीजिए, और वो आपको कुछ गार्गल्स देंगे कुल्ला करने के लिए, वो आपको करना होता है। और प्रोफेशनल केयर में डॉक्टर्स ये करते हैं कि अगर आपका इन्फेक्शन थोड़ा कम है तो उसमें स्केलिंग की जाती है, यानी आपके मसूड़ों के आजू बाजू अच्छे से सफाई की जाती है। दूसरा ये है कि रूट प्लानिंग की जाती है, यानी थोड़ा और डीप में अगर वो जो गंदगी वो और मसूड़ों के नीचे चली गई है, हड्डी तक पहुंच गई है, तो उसको क्या पूरा रूट प्लानिंग करके वहाँ से क्लीन किया जाता है। और अगर आपकी प्रॉब्लम थोड़ी एडवांस है, इन्फेक्शन ज़्यादा नीचे तक चला गया है, तो उसमें फ्लैप सर्जरी डॉक्टर को परफॉर्म करना पड़ता है अच्छे रिजल्ट के लिए, ठीक है। तो ये मसूड़ों के इन्फेक्शन के लिए हमें ऐसा प्रोटोकॉल लेना पड़ता है। लेकिन अगर मान लीजिए आपके मसूड़ों में जो पस बन रहा है, अगर वो दांत के इन्फेक्शन की वजह से बन रहा है, जैसे आपके दांत में सड़न लग गई और सड़न लगने की वजह से नस डैमेज होने की वजह से अगर ये पस बन रहा है, तो सबसे पहले ये देखा जाता है कि वो दांत आपका कैसा है, उसकी कंडीशन कितनी है। अगर वो दांत अच्छा है, स्ट्रक्चर अच्छा है उसका, और केवल पस बनने का प्रॉब्लम हो रहा है, पेन हो रहा है, तो उसमें रूट कैनाल ट्रीटमेंट किया जाता है, ठीक है। और रूट कैनाल ट्रीटमेंट करने से क्या होता है कि ये जो प्रॉब्लम रहती है आपकी पूरी तरीके से चली जाती है और वापस ये प्रॉब्लम आपको नहीं होती है, ठीक है। तो वैसे ही जैसे कि मैंने आपको बताया था कि जो एक्सीडेंटल में, जैसे मान लो एक्सीडेंट होने की वजह से जो आपको चोट लगती है दांत के ऊपर और उसकी वजह से भी पस बन रहा है, तो उसमें भी डॉक्टर्स जो हैं वो रूट कैनाल ट्रीटमेंट परफॉर्म करते हैं। रूट कैनाल ट्रीटमेंट के बारे में अगर आपको जानना है तो उसका मैंने एक ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है, आप उसको जाके देख सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से कुछ इसका ट्रीटमेंट किया जाता है। अगर आ, कुछ लोगों को ये लग रहा है कि मैंने इसके कोई घरेलू उपचार नहीं बताए हैं, तो मैंने ऑलरेडी मसूड़ों में इन्फेक्शन अगर हो रहा है तो उसमें कौन-कौन से घरेलू उपचार किए जा सकते हैं। अगर आपकी बीमारी इनिशियल स्टेज में है तो प्लीज़ आप उस वीडियो को देखिए और उस वीडियो में दी गए जो घरेलू नुस्खे हैं आप उसको यूज़ करके भी आप अपना ट्रीटमेंट ले सकते हैं। लेकिन अगर आपको आराम नहीं लगता है उनको करने पे, तो प्लीज़ आप डॉक्टर से परामर्श लीजिए और उनसे प्रोफेशनल ट्रीटमेंट लीजिए। तो ये थी पूरी जानकारी, मसूड़ों में मवाद बनता है, क्यों बनता है, क्या रीज़न है और उसका क्या ट्रीटमेंट है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ इस वीडियो को कर दीजिए लाइक, सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा और बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, धन्यवाद।